नमस्कार दोस्तों 28 जुलाई 2022 के डेली न्यूज़ पेपर एनालिसिस में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के करंट अफेयर्स वीडियो की। दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे, ये खबर जो है उदयपुर क्षेत्र से संबंधित है। उदयपुर जो है एक बार फिर सुर्खियों में है। तो दोस्तों उदयपुर जो जिला है उसका जो एक जनजाति बहुल क्षेत्र है उसमें कार्यरत एक ए एन एम है श्रीमती रक्षा रक्षा जैन। उनको जो परिवार परिवार कल्याण के क्षेत्र में जो उन्होंने उत्कृष्ट कार्य किया है उसके लिए उन्हें राष्ट्रीय स्तर पर नेशनल लेवल पर सम्मानित किया जाएगा। तो सवाल क्या बन सकता है, हाल ही में राजस्थान के उदयपुर की किस महिला को परिवार कल्याण के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए राष्ट्रीय स्तर पर सम्मानित किया गया? तो इसका जवाब हो जाएगा ए एन एम श्रीमती रक्षा जैन। नाम रक्षा जैन याद रखना है, ए एन एम पद पर कार्यरत है, कहाँ के रहने वाली है? तो उदयपुर की। ये फैक्ट आपको याद रखना है। इसके अलावा दोस्तों इस न्यूज के में एक और फैक्ट है जो स्टेटिक फैक्ट है, फैक्ट है वह संबंधित है दोस्तों कि राजस्थान लघु उद्योग निगम के चेयरपर्सन कौन है। तो राजस्थान लघु उद्योग निगम के चेयरपर्सन है श्री राजीव अरोड़ा साहब। थोड़ा सा ध्यान रखना है कि जो राजस्थान लघु उद्योग निगम है उसके चेयरपर्सन वर्तमान में कौन है, तो श्री राजीव श्री राजीव अरोड़ा साहब। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आ, ये खबर भी इम्पोर्टेंट है, ये संबंधित है जो नेशनल जम्बूरी होती है स्काउट से संबंधित एक आ, मतलब जो आ, होता है आ, आयोजन होता है जम्बूरी का, ठीक है। तो वो जम्बूरी इस बार राजस्थान के pali डिस्ट्रिक्ट में होगी, तो इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं दोस्तों। अठारहवीं जो है राष्ट्रीय स्काउट गाइड जम्बूरी जो है आ, उसका आयोजन 4 से 10 जनवरी 2023 को pali जिले के रोहट जो कस्बा है वहाँ पे इसका आयोजन किया जाएगा। छियासठ साल बाद, 66 साल बाद जो है राजस्थान को पुनः इस जो कह सकते हैं जम्बूरी की मेज़बानी मिली है, तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। स्काउट आप पता है स्कूलों में स्काउट जो चीज़ें होती हैं दोस्तों। जो राजस्थान के पूर्व मुख्य सचिव थे ठीक है श्री निरंजन आर्य, वो वर्तमान में जो स्काउट जो है उसके राज्य मुख्य आयुक्त हैं, स्काउट के राज्य मुख्य आयुक्त हैं। तो ये भी हमें थोड़ी बहुत जानकारी है, हमें हमारे कह सकते हैं ध्यान में होनी चाहिए। तो ये अठारहवीं राष्ट्रीय जम्बूरी स्काउट का कहाँ आयोजन होगा, तो इसका जवाब होगा pali के रोहट में। इसको भी लेकर सवाल बन सकता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है, ये संबंधित है फाइव जी स्पेक्ट्रम नीलामी से। तो दोस्तों ये नीलामी कौन कर रहा है, तो ये कर रहा है ट्राई टेलीफोन टेलीकॉम रेगुलेशन जो अथॉरिटी ऑफ इंडिया है वो कर रहा है, ऑनलाइन कर रहा है। इसमें चार कंपनियां भाग ले रही हैं, जियो, एयरटेल, अडानी डाटा नेटवर्क्स और वोडाफोन आइडिया, दोनों में मतलब अब जॉइंट वेंचर के रूप में काम करते हैं। तो चार कंपनियां काम कर रही है। इसमें दोस्तों 4.3 लाख करोड़ रुपए के जो है आ, मतलब जो स्पेक्ट्रम है वो इस पर दाव पे लगे हुए हैं, बहत्तर गीगा हर्ट्ज के स्पेक्ट्रम है, उसके लिए बोली लग रही है। जो भी इस बोली को जीतेगा उसको 20 साल के लिए लाइसेंस मिलेगा। अब 5G से हमारी ज़िंदगी में क्या बदलाव होगा दोस्तों? अभी जो 4G technology है उससे एक जी बी पर सेकंड की स्पीड आती है और 5G के हाई बैंड स्पेक्ट्रम जो होगा उसमें इंटरनेट स्पीड 20 जी बी पर सेकंड तक पहुंच जाएगी। तो आप कह सकते हैं बहुत तेज़ स्पीड होने वाली। इससे हमें फ़ायदा क्या हो सकता है दोस्तों? इससे जो टेली मेडिसिन है, टेली एजुकेशन है या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिसे मेटावर्स भी कहा जा रहा है, उसमें ये बहुत फ़ायदेमंद होगी। ड्रोन आधारित जो कृषि निगरानी वो हो सकती है। इंटरनेट ऑफ थिंग्स यानी मशीनें आपस में बात करेगी, आ, ये चीज़ें भी इस फाइव जी टेक्नोलॉजी से पॉसिबल हो जाती है। अगले दो तीन सालों के अंदर जब से मतलब ये मुख्य धारा में आ जाएगी, हमारी ज़िंदगी बड़े लेवल पर बदलने वाली है। तो ये जो एक क्रांतिकारी टेक्नोलॉजी है, तो उसके बारे में थोड़ी जानकारी होनी चाहिए। अब दोस्तों इसमें क्या है कि एक कुछ और बेनिफिट है, जैसे स्पेक्ट्रम दक्षता है फाइव जी में, वो फोर जी से तीन गुना अधिक है। साथ ही इसमें अल्ट्रा लो लेटेंसी है। लेटेंसी का मतलब होता है कि जो नेटवर्क का रिस्पॉन्स है वो आ, मैं उसमें कम समय लगेगा, नेटवर्क तुरंत रिस्पॉन्स करेगा इसमें। तो ये थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। इसकी शुरुआत जो होगी आरंभ में भारत के तेरह शहरों में शुरुआत होगी इस साल के अंत अंत तक, ऐसी उम्मीदें की जा रही है। वो जिसमें चार महानगर हैं, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कलकत्ता। उसके बाद जो हमारे टेक्नो हब शहर हैं, गुरुग्राम हो गया, बैंगलोर हो गया, हैदराबाद हो गया, इसके अलावा चंडीगढ़ भी है, लखनऊ है, गांधीनगर, जामनगर, अहमदाबाद और पुणे, इन शहरों में इसकी शुरुआत होगी। तो ये थोड़ा फाइव जी टेक्नोलॉजी के बारे में आपको अच्छे से पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट है, ये संबंधित हैं भारत ने जो पांच नए रामसर स्थल हैं, जो रामसर साइट्स है उनसे संबंधित हैं। तो भारत ने अंतर्राष्ट्रीय महत्व के पांच जो आर्द्रभूमि है, वेटलैंड्स है, उनको नामित किया, जिसमें तमिलनाडु के तीन हैं आर्द्रभूमि स्थल वेटलैंड। एक है करिकिली पक्षी अभ्यारण्य, दूसरा है pali Karnai Mars reserve forest, फिर है पीच वरम जो मैंग्रोव वन है। इसके ये तो तीन तमिलनाडु के हैं, मिजोरम का है पाला आर्द्रभूमि और एक है मध्य प्रदेश का शाक्य सागर। तो ये जो पांच हैं, ये रामसर स्थल बनने के बाद भारत में अब वर्तमान में रामसर स्थलों की संख्या है वो उनपचास से बढ़कर चौपन हो गई। तो सवाल यहाँ से पक्का बनेगा एग्जाम में, निश्चित रूप से इन पांचों के नाम आपको कंठस्थ होने चाहिए। पहले तो वर्तमान में संख्या कितनी हो गई है, तो चौपन हो गई है। अब जो पांच हैं इनमें से कौन नहीं है ऐसा करके पूछा जा सकता है, तो पांचों अपन को अच्छे से याद होना चाहिए। फिर ये भी पूछा जा सकता है कि मैच द फॉलोइंग कौन सा कहाँ पे है, किस राज्य में है, तो वो भी पता होना चाहिए। तो इस तरीके से सवाल बन सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को देखने के लिए, सुनने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।